गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे बच्चों। आज हम पढ़ेंगे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन Oedogonium. ये काफी लंबा टॉपिक है, है ना, काफी लंबा टॉपिक है और, और जो क्वेश्चन बनेगा ये भी एक लेंथी क्वेश्चन बनता है बच्चों, ठीक है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के ऊपर जो क्वेश्चन बनेगा वो फुल मार्क का भी आ सकता है, ठीक है। तो क्वेश्चन किस किस्म से बन सकते हैं मैं ये नोट कर लेना आप लोगों ने। Describe the process of sexual reproduction in Oedogonium in detail. अगर ऐसा प्रश्न आता है तो ये कम से कम आठ या दस नंबर का प्रश्न आ जाएगा, ठीक है। या तो इस तरह से प्रश्न पूछ सकते हैं, या फिर कल मैंने बताया था आप लोगों को कि सेक्सुअल बिहेवियर थोड़ा सा अलग जैसा रहता है, क्योंकि दो अलग-अलग किस्म के स्पीशीज रहते हैं Oedogonium के अंदर। कुछ रहते हैं मैक्रेंड्रस टाइप, ठीक है, और कुछ रहते हैं नेनेंड्रस टाइप। तो अगर क्वेश्चन थोड़ा सा छोटा होगा कि पांच या छह नंबर तक का, ठीक है, तो इस तरफ से भी, इस तरह से भी पूछ सकते हैं अलग-अलग, ठीक है। Describe macrandrous type of sexual reproduction in Oedogonium और describe nannandrous type of sexual reproduction in Oedogonium in detail, ठीक है। इन दोनों हिसाब से ये कोई पांच छह नंबर तक का प्रश्न रह सकता है, ठीक है। तो आप लोगों ने इस प्रश्न का तैयारी तीन तरह से करना है, या तो एक इंटैक्ट, दो तरह से, सॉरी बच्चों, या तो एक इंटैक्ट फॉर्म में, ठीक है, या फिर एक अलग मैक्रेंड्रस टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन और दूसरा रहेगा हमारा नेनेंड्रस टाइप ऑफ रिप्रोडक्शन, ठीक है। तो आगे बढ़ने से पहले मैं कुछ डिस्कस करना चाहता हूं। स्पेशल जो प्रोपेग्यूल्स हैं which are formed in Oedogonium during its life span, ठीक है। तो कई बार एग्जाम में प्रश्न आ जाता है बच्चों, ठीक है, साइज वाइज कंपैरिजन पर प्रश्न आ जाता है, ठीक है। आ, इनके नाम पूछ लिए जाते हैं कि अलग-अलग जो हमारे पास प्रोपेग्यूल्स बनते हैं Oedogonium में उनके नाम बताओ, ठीक है। तो ये बताने का मेरा उद्देश्य एक है, एक तो इनका चारों के बारे में जानकारी लग जाए, दूसरा जो है नेनेंड्रस बिहेवियर है, ठीक है, nannandrous behaviour of some of the oedogonial species है, ठीक है, उसको भी समझने में हेल्प मिलेगा इन इमेजेस से, ठीक है। तो ये इमेजेस बच्चों, अच्छा एक बात मैं बता देना चाहता हूं आगे बढ़ने से पहले, बहुत सारे इमेजेस की मदद से मैं इस टॉपिक को समझाने का कोशिश किया है। तो इमेजेस नहीं बनाने बच्चों, जहां पर भी मैं इमेज के ऊपर स्लाइड पे कांटा लगा देता हूं तो इमेज आपको ड्रा नहीं करना है, वो सिर्फ आपको समझाने के उद्देश्य से है बच्चों, ठीक है। जहां पर भी डायग्राम आपको ड्रा करना है वहां पर मैं उस स्लाइड पे टिक लगा दूंगा बच्चों, इसका मतलब वो स्लाइड आप लोगों ने आ, डायग्राम्स बनाने हैं, अदरवाइज बहुत सारे डायग्राम्स हो जाएँगे बच्चों, नहीं तो आप परेशान हो जाओगे, ठीक है। मुझे डायग्राम्स का मदद लेना था क्योंकि ये टॉपिक समझाना मुझे लग रहा है थोड़ा सा, थोड़ा, थोड़ा सा एफर्ट की जरूरत है, ठीक है बच्चों। तो ये these are four different types of spores which are formed in the life span of, uh, Oedogonium and which differ in size. This is the largest one, then smaller, smaller and, uh, smallest. ठीक है बच्चों, जो सबसे लार्जेस्ट होता है दिस इज जूओस्पोर। इसके बारे में ज्यादा डिटेल में जानने का जरूरी नहीं है। What are zoospore? Zoospores are the large massive, uh, um, pyriform or pear-shaped multiflagellated green structures or spores which are formed during asexual reproduction and during favorable conditions by Oedogonium. ठीक है, and zoospore is the largest spore formed in Oedogonium. ठीक है, जो बाकी तीन बच्चे हैं इनका शेप सेम रहता है बच्चों, किताब में कहीं स्फेरिकल किया हुआ है ना और डायग्राम इन्होंने पायरीफॉर्म बनाया हुआ है, ऐसा नहीं है, ये इनका शेप रहेगा same. That is all of these four propagules are pyriform and are multiflagellated. Some are green, three are green, one is non green. ये मैं आप लोगों के लिए टास्क छोड़ देता हूँ बच्चों, ठीक है। हाँ, एक हिंट दे देता हूँ, जिस प्रोपेग्यूल ने जर्मिनेट होके आगे फिलामेंट बनाना है, ठीक है, थैलस बनाना है, वो ग्रीन रहेगा, ठीक है, और जिसने थैलस नहीं बनाना है वो नॉन ग्रीन रहेगा, ठीक है मेरे प्यारे बच्चों। तो ये आप लोगों के लिए टास्क है, ये इसका जवाब मुझे आप व्हाट्सएप के थ्रू दे सकते हो कि which spore should not be, uh, green, ठीक है, and it in fact that spore is that propagule is, uh, pale green और, uh, you can say some yellowish colour, having yellowish colour but not exact green colour, ठीक है, ठीक है बच्चों। तो ये जूस्पोर हो गया। Uh, second one is androspore. Now what is androspore? <coughs> In Nannandrium, in nannandrous type of reproduction what happens, जो एंथेरिडिया बनते हैं ये बच्चों थोड़ा सा नखरीले स्वभाव के होते हैं, <laughs> ठीक है, जो आगे फिर डिटेल करेंगे। अब मैं एक बार सिंपली डेफिनेशन बता देता हूँ। मैक्रेंड्रस टाइप वो टाइप होते हैं स्पीशीज जिनमें जो फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर है called oogonium and male, male reproductive structure called antheridium, they are formed on normal filament.
नॉर्मल फिलामेंट बच्चों, ठीक है, जो वेजिटेटिव थैलस मैंने दिखाया था, कैप सेल्स मैंने बताए थे, उन कैप सेल्स के अंदर बनता है नॉर्मली, ठीक है, चाहे वो फिर एक फिलामेंट पे बने चाहे दो अलग-अलग फिलामेंट पे बने, या हम बोल सकते हैं कि चाहे वो मोनोशियस केस हो चाहे डायोशियस केस हो, लेकिन जो मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर और फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर बनते हैं वो सिर्फ नॉर्मल फिलामेंट्स पे बनते हैं, ठीक है। जबकि नेनेंड्रस टाइप ऑफ जो स्पीशीज है उनमें क्या होता है, जो ओगोनियम है वो नॉर्मल फिलामेंट पे बनता है बच्चों, जो नॉर्मल आपका Oedogonium का फिलामेंट बनता है, ठीक है। और जबकि जो एंथेरिडियम है वो बनता है एक छुटकू जैसे फिलामेंट के ऊपर, है ना, एक छुटकू राम के ऊपर। और दूसरे शब्दों में हम बोल सकते हैं कि इन नेनेंड्रस टाइप ऑफ स्पीशीज और in nannandrous type of sexual reproduction oogonia और the female reproductive structures are formed on normal filament, whereas the male reproductive structure called antheridia are formed on minute, very specialized filaments which are very minute and few-celled filament called nannandrium. N A double N A N D R I U U M, nannandrium. और इसको छुटकू राम है ये, इसको हम ड्वार्फ मेल भी बोल सकते हैं, ड्वार्फ मेल। आगे मैं डायग्राम बता दूँगा, ठीक है। चलो मैं एक रफ जैसा डायग्राम यही बना देता हूँ। That dwarf male consists of few cells, one or two upper cells, smaller cells which become antheridial cells, ठीक है। ये स्पेशली सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के टाइम में ही बनते हैं बच्चों, ठीक है। ये नॉर्मल वेजिटेटिव फिलामेंट्स नहीं है, ठीक है। These are sexual filaments specially meant during sexual reproduction in nannandrous type of species. It consists of few cells, out of which the lowermost cell is a very large bulbous, just like that of the cell of a normal filament, ठीक है, which functions for attachment, and upper one or two cells which become antheridial cells, ठीक है बच्चों। फिर अब आप लोग बोलोगे गुरुजी ये एंड्रोस्पोर बताने का क्या पर्पस है, तो मेरे प्यारे बच्चों जो ये एंड्रोस्पोर है, this germinates and it gives rise to this nannandrium or dwarf male, and inside this nannandrium or dwarf male <coughs> antherozoids are formed by these one or two antheridial cells, ठीक है। तो ये काम है बच्चों एंड्रोस्पोर का। और साइज वाइज क्या है, this is smaller as compare to zoospore, ठीक है। द थर्ड वन कम्स, मैं इसी स्लाइड में बता देता हूँ एक बार फिर से आपको। This is antherozoid, anthero, antherozoid और स्पर्मेटोजोइड, ठीक है। And this third type of propagule is smaller than androspore in size. लेकिन एक बात ध्यान याद रखना है बच्चों, चाहे वो मैक्रेंड्रस टाइप ऑफ, आ, रिप्रोडक्टिव बिहेवियर हो, चाहे वो नैनेंड्रस टाइप ऑफ रिप्रोडक्टिव बिहेवियर हो, एंथेरोजोइड का साइज बराबर रहेगा बच्चों। आप ये नहीं बोलेंगे कि ये ड्वार्फ मेल छोटा है तो इसके अंदर जो एंथेरिडियम बनेगा, एंथेरोजोइड बनेगा, सॉरी एंथेरोजोइड बनेगा वो स्मॉल होगा, ऐसा नहीं होगा बच्चों। क्यों? क्योंकि ये इसके अंदर मेल न्यूक्लियस रहता है और ऐसा नहीं कि मेल न्यूक्लियस जो है नैनेंड्रस टाइप में छोटा हो जाए, मैक्रेंड्रस टाइप में बड़ा हो जाए, बिल्कुल नहीं रहता है। ठीक है बच्चों। So the size of antherozoid is same in both cases, in macrandrous type as well as in nannandrous type, whereas if we compare it with, compare it with androspore, it is still smaller in size. So this is it, our third type, antherozoid. ठीक है बच्चों, तो इसका सेकंड टाइप का मालूम पड़ गया बच्चों, दिस इज एंड्रोस्पोर। ठीक है, and androspore germinates to produce a dwarf male और नेनेंड्रियम। ठीक है, और जो फोर्थ टाइप है बच्चों, this is meiozoospore, this is smallest in size. ठीक है, smallest in size. And how this is formed? When fertilization occurs inside oogonium and a zygote is formed, ठीक है, that zygote undergoes resting period and before germination it undergoes meiosis. ठीक है, जो जाइगोट मियोसिस करता है, जाइगोट का पूरा सेल मियोसिस नहीं करेगा, मींस चार सेल्स नहीं बनेंगे, but the protoplast, the protoplast of zygote breaks into four parts as a result of meiosis. ठीक है, and those four protoplast, daughter protoplasts transform into this minute structure called meiozoospore, and finally these meiozoospores are liberated from zygote after its breakdown of this its wall and give rise to a new vegetative filament of oedogonium. तो ये बच्चों, ये सिर्फ समझाने के लिए। अच्छा बच्चों, अब ये नहीं सोचना कि सर बोर कर रहे हैं, ये चीजें एक बारी समझ लें, अच्छे से याद रह जाएगा कि तो फिर आगे के टॉपिक्स जानना आसान हो जाएगा मेरे बच्चों। ठीक है, अब एक बारी लास्ट टाइम में मैं फिर से एक बार रिपीट कर देता हूं। This is zoospore, this makes a normal vegetative filament. This is meiozoospore, this germinates and makes a normal vegetative filament. ठीक है, this is androspore, it germinates and it produces a filament again, but not normal vegetative filament, but a dwarf male.
ठीक है, which produces antherozoids in nannandrous type of sexual behavior. Whereas this is our uh, antherozoid, this doesn't produce any filament, but its function is to fuse with the female gamete so as to produce the only diploid structure uh, found in the life cycle of a Oedogonium, that is a zygote. ठीक है, तो मैं सोच रहा हूं अब आगे बढ़ना पड़ेगा, ये काफी क्लियर हो गया बच्चों। ठीक है, इनमें से जो चार पांच मैंने ये स्लाइड्स बताए हैं, इनमें कोई भी डायग्राम ड्रा नहीं करना है बच्चों, ठीक है, कुछ नहीं करना, ये सिर्फ आपको समझाने के लिए था। ठीक है, अब आते हैं असल मुद्दे पर, sexual reproduction. Sexual reproduction is always oogamous in all oedogonial species. Oedogonium का जो भी स्पीशीज होगा उनमें जो मोड ऑफ फ्यूजन है वो oogamous mode of fusion है। ठीक है, और oogamous mode of fusion क्या होता है बच्चों? Where the male gamete is minute and highly motile and female gamete is very large, massive, has a large quantity of uh, food storage and is totally non-motile or it is immotile. Uh, male reproductive structure is called antheridium, ठीक है, uh, which produces a male gametes called antherozoids, and antherozoids are a pyriform or pear-shaped multiflagellated structures called antherozoids, and female reproductive structure is called oogonium and it produces female gamete called egg. In fact क्या होता है बच्चों, जो oogonium का प्रोटोप्लास्ट होगा वो कंप्लीटली एक फीमेल गैमीट कहलाता है, एग और ओवम भी बोल सकते हैं। ठीक है, और अब इसके बाद some conditions, environmental conditions which trigger the Oedogonium to reproduce sexually or which triggers Oedogonium to produce sexual structures in the form of a antheridium and a oogonium. So, sexual reproduction occurs in those filaments which are growing in stagnant water. This is the main condition बच्चों। जो Oedogonium filaments running water में पाए जाएंगे उनमें कभी भी सेक्सुअल reproduction नहीं हो पाएगा, वो सिर्फ रिप्रोड्यूस करेंगे एसेक्सुअली। ठीक है, whereas the still water, the filaments growing in still water, they undergo sexual reproduction. So this is the first condition. ठीक है, secondly some chemicals, ठीक है, which is in the form of high alkalinity, means the pH of water should be above 7, and if there is deficiency of nitrogen in surrounding water, this condition triggers the formation of reproductive structures, or we can say this condition induces sexual reproduction in Oedogonium.
अब आते हैं मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर पे, ये मैंने बता दिया था आपको पहले से ही, ठीक है। जो ओगोनिया है बच्चों, female reproductive structure called oogonia, these are always formed on normal filament, चाहे वो मैक्रेंड्रस टाइप ऑफ बिहेवियर हो, चाहे वो नेनेंड्रस टाइप ऑफ रिप्रोडक्टिव बिहेवियर हो, ठीक है। दोनों में, दोनों केसेस में जो ओगोनिया बनेंगे वो नॉर्मल फिलामेंट के ऊपर बनेंगे बच्चों, जबकि जो एंथेरिडिया है वो अलग-अलग तरह से बनेंगे दोनों केसेस में। जो मैक्रेंड्रस टाइप में है, जो रिप्रोडक्टिव बिहेवियर है उसमें ये बनेंगे नॉर्मल फिलामेंट के ऊपर, और जो नेनेंड्रस टाइप ऑफ बिहेवियर है उसमें ये बनेंगे are formed on specialized minute filaments called dwarf male और nannandrium, which is formed as a result of a germination of androspores. ठीक है बच्चों, इसीलिए मैंने पिछला स्लाइड आप लोगों को बताया था, आगे के जो स्लाइड्स हैं उनको समझने में थोड़ा-थोड़ा कहीं आसानी रहे। ठीक है बच्चों, this is it. Uh, the this is oogonium, female reproductive structure, ठीक है, कंसिस्ट ऑफ टू पार्ट्स असल में, ठीक है बच्चों, क्योंकि क्या होता है जब कैप सेल में डिवीजन होता है एक, this is a cap cell which is considered a young cell, ठीक है, दिस डिवाइड ट्रांसवर्सली, मैं हल्का सा बता रहा हूं बच्चों, जो लोअर सेल है this remains at the base, it is called supporting cell और सफलेटरी सेल, ठीक है। <coughs> और जो अपर सेल होता है ये बहुत ज्यादा फूड स्टोर करता है और ये बल्बस बन जाता है और ये बन जाता है upper cell in the form of oogonium. ये याद रखना बच्चों, ठीक है। इसका फॉर्मेशन अभी मैं ज्यादा डिटेल नहीं करूंगा क्योंकि आगे बताया ही है। तो मेरा इस स्लाइड को बताने का मेन उद्देश्य ये है कि जो ओगोनियम बनेगा बच्चों ये हमेशा नॉर्मल फिलामेंट के ऊपर बनेगा। ये नॉर्मल फिलामेंट के ऊपर, चाहे वो मैक्रेंड्रस टाइप ऑफ बिहेवियर हो, चाहे वो नेनेंड्रस टाइप ऑफ बिहेवियर हो, ठीक है बच्चों। और जबकि जो राइट साइड में है, these are antheridial cells in case of macrandrous type. Why? Because antheridia are formed either on normal filament or on a specialized few-celled filament called nannandrium or dwarf male. ठीक है, in macrandrous type of reproductive behavior, antheridia are formed on normal filament, whereas in nannandrous type of reproductive behavior, antheridia, antheridia are formed on a dwarf male. ठीक है बच्चों, अब फिर बताएंगे आपको what are antheridia. Antheridia formed are small cells in case of macrandrous type as well as in case of nannandrous type. ठीक है, अब ध्यान से देखना जो एंथेरिडियल सेल्स हैं ये बनते कैसे, ये मैं आगे के स्लाइड में बताना है बच्चों, ठीक है। लेकिन यहां पर फिर वही बात है, एक बार पहले ही समझ ले तो आसानी हो जाता है। जो ये एंथेरिडियल सेल्स हैं हाइट में कम है लेकिन विड्थ में ये नॉर्मल फिलामेंट के बराबर है, ठीक है।
विड्थ में बराबर है, हाइट में ये कम है, ठीक है, और इन रो बनते हैं ज्यादातर केस में, ठीक है। तो ये हो गया हमारा मैक्रेंड्रस टाइप में। और नेनेंड्रस टाइप में भी एंथेरिडिया बनेंगे, जो अपर वन और टू सेल्स होते हैं बच्चों ड्वार्फ मेल के, उनमें एंथेरिडिया बनते हैं, ठीक है। और एंथेरिडिया के अंदर दोनों केसेस में एंथेरोजॉइड्स बनेंगे मेरे प्यारे बच्चों। हाँ अच्छा, आगे बढ़ने से पहले एक और मैं हल्का सा बात बता देना चाहूँगा। जो ये बेस लोअर सेल है बच्चों, ठीक है, जिसको हम सपोर्टिंग सेल या सफलेटरी सेल बोलते हैं, ये कई बारी में ऐसे ही पड़ा रहता है और कई बारी में क्या होता है, this again divides and redivides, ठीक है, to produce upper oogonium and lower supporting cell. And in that case what happens, we find a row of oogonia. ये तब बनता है बच्चों, कई बारी आपको फिलामेंट्स जब हम प्रैक्टिकल में देखेंगे, कई बार आपको ऊओगोनिया एक रो में दिखेंगे, ठीक है, तब आप लोग बोलोगे वो गुरुजी ये कैसे बनता है, तो उसका एक सिंपल सा उत्तर ये है, जो ये सपोर्टिंग सेल है, दिस अंडरगोज रिपीटेड डिविजन्स, ठीक है, to produce a row of oogonia. तो जो ये इमेज है मेरे प्यारे बच्चों, ये ड्रा नहीं करना है, ये जस्ट एक फैक्ट समझाने के लिए था कि जो ऊओगोनिया है या फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स है, वो मैक्रेंड्रस केसेस में और नेनेंड्रस केसेस में, दोनों केसेस में ये नॉर्मल फिलामेंट के ऊपर बनते हैं, ठीक है। और जबकि जो मेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स हैं called antheridia, these are formed on normal filament in case of macrandrous condition and are formed on a dwarf male और nannandrium in case of nannandrous condition. तो ये डायग्राम आप लोगों ने ड्रा नहीं करना है मेरे प्यारे बच्चों, ये बिल्कुल ड्रा नहीं करना है, ठीक है, क्योंकि ड्रा करने के लिए आगे काफी इमेजेस हैं बच्चों। <laughs> Therefore, on the basis of nature of the male reproductive structure called antheridium, we have two types of reproductive behavior और two types of reproductive species. कुछ स्पीशीज हैं जिनमें मैक्रेंड्रस बिहेवियर होता है और कुछ स्पीशीज है जिनमें नेनेंड्रस बिहेवियर होता है। और इसी के बेस पे हम बोल सकते हैं कि जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन Oedogonium है ये दो तरह से होगा, एक होगा आपका मैक्रेंड्रस टाइप, दूसरा होगा हमारा नेनेंड्रस टाइप। तो सबसे पहले मैक्रेंड्रस टाइप लेते हैं। <coughs> मैक्रेंड्रस टाइप में male and female filaments both are similar, means both are normal, that is antheridia and oogonia both are formed on normal filaments. अब मैं सीधा रीड करके ही आगे बढ़ता रहूँगा बच्चों, ठीक है, ये मैं आगे पहले ही समझा दिया है। और जो मैक्रेंड्रस स्पीशीज हैं इनमें भी आगे दो अलग-अलग किस्म के स्पीशीज मिलेंगे, कुछ होंगे हमारे पास मोनोशियस, कुछ होंगे हमारे पास डायोशियस। मोनोशियस स्पीशीज वो स्पीशीज हैं जिनमें एंथेरिडिया and oogonia are formed on same thallus और same filament, means these are bisexual ones. ठीक है, ये इमेज भी आप लोगों ने नहीं बनाना है, ये भी जस्ट समझाने के लिए था। Whereas some of the species are dioecious, means some of the species are unisexual and their antheridia are formed on separate filament and oogonium or oogonia are formed on separate filament, means these are unisexual. तो जो मैक्रेंड्रस टाइप का बिहेवियर होगा उसमें जो फिलामेंट्स हैं which undergo sexual reproduction may be monoecious as well as dioecious, or in other words we can say may be monoecious as well as dioecious. So what happens in nannandrous type? In this type, filaments are always dioecious, बच्चों. Filaments are always dioecious. Why? Because it exhibits dimorphism. Why? Because of female reproductive structures are always formed on a normal filament, and antheridia are also formed on normal filament in case of a macrandrous type. But in case of nannandrous type, we have another type of filament which is called a dwarf male. So in nannandrous type, we have two types of vegetative oh, these, uh, thallus structures or filamentous structures. One is normal filament and one is dwarf male. That is why we can say that, uh, in nannandrous behavior, uh, the thalli show dimorphism. That means there are two types of thalli, or those thalli here in case of Oedogonium are filaments. ठीक है? So therefore they are always dioecious or unisexual. That means male and female filaments are always distinct. ठीक है बच्चों, जो ये फीमेल फिलामेंट्स है ये नॉर्मल है और जो मेल फिलामेंट्स है हमारे वो ड्वार्फ मेल के रूप में है। ठीक है, female filament is always normal, whereas the male filament is a specialized minute filament called dwarf male or nannandrium. और फिर से बता दूंगा ये नेनेंड्रियम कैसे बनता है, by germination of androspore. Dwarf male और nannandrium is formed by germination of androspore, which in turn is formed inside androsporangium.
ठीक है बच्चों, अब आप लोग बोलोगे गुरुजी एंड्रोस्पोर कहां से आ गया? ये एंड्रोस्पोरेंजियम के अंदर बनता है बच्चों, ठीक है। और जो एंड्रोस्पोरेंजिया बनते हैं इनका शक्ल नकल सारा एंथेरिडियल सेल्स की तरह ही होता है बच्चों। फर्क सिर्फ इतना होता है कि एंथेरिडियल सेल्स के अंदर एंथेरोजोइड्स बनेंगे और जो एंड्रोस्पोरेंजियल सेल्स हैं उनके अंदर एंड्रोस्पोरेंजियम एंड्रोस्पोर्स बनेंगे, ठीक है। और जो नेनेंड्रस टाइप है ये भी दो अलग-अलग किस्म के हैं, एक हमारे पास गाइनेंड्रोस्पोरस टाइप है और दूसरा हमारे पास इडियोएंड्रोस्पोरस टाइप है। ये आगे बढ़ने से पहले फिर पीछे इस स्लाइड पे जाऊंगा, जो हम जो nannandrous type of reproductive structure करेंगे बच्चों, रिप्रोडक्टिव बिहेवियर करेंगे, उसमें एक तरफ से हमारा ओगोनिया बनेगा which is formed on normal filament, और दूसरी तरफ से बच्चों सीधे एंथेरिडिया नहीं बनते हैं, क्योंकि एंथेरिडिया शुरू में एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, तब तक नहीं करेगा जब तक हमारे पास एक ड्वार्फ मेल नहीं रहता है, ठीक है बच्चों। और वो ड्वार्फ मेल कहां से आता है? एंड्रोस्पोरेंजियम से इस ड्वार्फ मेल की शुरुआत होती है। तो जो नेनेंड्रस बिहेवियर है वो शुरुआत करेंगे हम by the formation of female reproductive structure called oogonia and androsporangia. Androsporangia के अंदर एंड्रोस्पोर्स बनते हैं और एंड्रोस्पोर्स के अंदर एंड्रोस्पोर्स जर्मिनेट करके हमारा ड्वार्फ मेल या नेनेंड्रियम बनाते हैं। Thus on the basis of the nature with respect to formation of oogonia and androsporangia either on same filament or on different filaments. We have two types of Nannandrous species. First one is Gynandrosporous type. What happens in Gynandrosporous type? That when the oogonia and androsporangia are formed on same filament, such type of Nannandrous species are called Gynandrosporous type. Whereas if oogonia are formed on a separate filament and androsporangia are formed on separate filaments, such type of behavior is called idioandrosporous type of behavior or idioandrosporous type of Nannandrous species. ये है बच्चों, this is gynandrosporous type of Nannandrous species. Why? Because here in this case androsporangia and oogonium are formed on same thallus. ये लेफ्ट वाला डायग्राम मैंने जस्ट ये समझाने के लिए बनाया दिखाया बच्चों, जो एंथेरिडिया बनते हैं और जो एंड्रोस्पोरेंजिया बनते हैं बच्चों, ये एक जैसा होता है, देखने में दोनों एक जैसा होता है, ठीक है, प्रोसेसेस भी सेम जैसा रहता है, फर्क सिर्फ इतना रहता है इन दोनों के बीच में कि हर एक एंथेरिडियल सेल फाइनली दो एंथेरोजोइड्स बनाते हैं, जबकि इस केस में हर एक एंड्रोस्पोरेंजियल सेल एक एंड्रोस्पोर बनाता है बच्चों। ये हम आगे फिर देख लेंगे, ठीक है।
ओह, तो इस स्लाइड को दिखाने का मेन उद्देश्य था आप लोगों को गाइनेंड्रोस्पोरस टाइप ऑफ नेनेंड्रस स्पीशीज के बारे में बताना कि क्या होता है कि कुछ नेनेंड्रस स्पीशीज में ओगोनिया और एंड्रोस्पोरेंजिया एक ही थैलस के ऊपर बनते हैं, तो वो कौन सा टाइप कहलाएगा बच्चों? गाइनेंड्रोस्पोरस टाइप। अब फिर आपकी खुशखबरी के लिए ये भी ड्रा नहीं करना है बच्चों, ये भी सिर्फ समझने के लिए आप लोग, लेकिन समझना जरूर है मेरे प्यारे बच्चों, प्लीज। और जो इडियो एंड्रोस्पोरस टाइप है, idio androsporous type, idio androsporous type, in that case what happens, oogonium is produced on one filament, whereas androsporangia are formed on another filament. ठीक है, separate filaments. So this is nannandrous type, a development of reproductive structures. हम लोग पहले करेंगे development of oogonia in which is same in both cases, ठीक है, macrandrous as well as in nannandrous type. उसके बाद करेंगे हम, uh, formation of antheridium and antherozoid in macrandrous type, and then we will deal with the formation of a antheridium and thus antherozoids in nannandrous type. इसको हम अगले लेक्चर में करेंगे बच्चों, ठीक है। हाँ, फिर मिलेंगे, आ, इस लेक्चर के अगले एपिसोड में। <laughs>